नमस्कार नियुस फोनेशन देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हो रुचा शर्मादेश भर में कोरोना वाइरस का कहर लगतार जारी है लगतार आंकडे बढ़ रहे हैं और मौत का आंकडा भी बढ़ता नजर आ रहा है अब तक 72-100 लोगों की जान चले गई है कोरोना वाइरस के चपेट में आये थे वो एक हपते पहले वो कोरोना पॉजिटरी पाए गये थे और उसके बाद चन्हे के एक एक एस्पिताल में इनका इलाज कर आये जारा था रास सुबह यानि की बुदवार की सुबह 7 बजे इनका निधन हो गया है तो दुखत खबर है लेकिन बड़ इसकी वज़े से यदेश में किसी जन प्रतिनिदी की मौत का पहला मामला है जे अमबाजगन अपने 62 जनम दिन पर भी उनका निधन हो गया है जे अमबाजगन को सांस लेने में काफी परिशानी हो रही थी और सर्दी और बुखार भी था जिसके बाद उनका कोविड-19 टे हॉस्पिटल के CEO ने कहा है कि विधायक अनबाजगन की हालात सोंबार को गंभीर हो गई थी और उन्हें क्रिटिकल केयर यूनिट यानि ICU में शिफ्ट किया गया था उनका दिल ठीक से काम नहीं कर रहा था और बुदवार को उन्होंने अंतिमसा से ली आठ बजे उनकी मृत हो गई है अनबाजगन कोरोना संक्रमन के अलावा कई बीमारियों से जूज रहे थे वैसे पात जुन को उनकी हालत में कुछ सुधार हुआ था लेकिन आठ जुन को इस्तिती ज्यादा खराब हो गई थी वे चनई के डीमके के प्रमोख रनीतिकारों में से एक थे वे 2001 में पहली बार टी नगर विधानसवा शित्र से विधायक चुने गए और वे सीट पर 2006 में चुनाव हार गए थे इसके बाद 2011 में चेपक त्री पली कांस शित्र से विधायक बने थे तो इस वक्त की दुखत खबर तमिलाडू से देश भर में ये पहला मामला है जब किसी जन प मामला देश के लिए अभी पूरे देश में शोक की लहर है क्योंकि किसी जन प्रतिनिदी की मौत हो गई है कोरोना वारस के चपेट में जाने शे तो इस वक्त की दुखत खबर आ रही है देश में ये पहला मामला होगा जब किसी जन प्रतिनिदी ने कोरोना की चपेट में पर अपनी जान गवाई है अब इसको लेकर तमिलाडू की सियासत में उबाल खड़ा हो गया है उबाल मच गया है जिस हिसाब से लगातारा आंकडे बट रहे हैं उस पर ब्रेक लगता नहीं दिख रहा है और ये पहला मामला सामने आने के बाद कहीं ना कहीं पूरे देश में शोकी लेहरे